chanakya niti adhyay six। नीति नंबर एक। श्रवण करने से धर्म का ज्ञान होता है, द्वेष दूर होता है, ज्ञान की प्राप्ति होती है और माया की आसक्ति से मुक्ति होती है। नीति नंबर दो। पक्षियों में कौवा नीच है, पशुओं में कुत्ता नीच है, जो तपस्वी पाप करता है वो घिनौना है, लेकिन जो दूसरों की निंदा करता है वह सबसे बड़ा चांडाल है। नीति नंबर तीन। राख से घिसने पर पीतल चमकता है, तांबा इमली से साफ होता है, औरतें प्रदर से शुद्ध होती है, नदी बहती रहे तो साफ रहती है। नीति नंबर चार। राजा, ब्राह्मण और तपस्वी योगी जब दूसरे देश जाते हैं तो आदर पाते हैं, लेकिन औरत यदि भटक जाती है तो बर्बाद हो जाती है। नीति नंबर पाँच। धनवान व्यक्ति के कई मित्र होते हैं, उसके कई संबंधी भी होते हैं। धनवान को ही आदमी कहा जाता है और पैसे वालों को ही पंडित कहकर नवाजा जाता है। नीति नंबर छह। सर्वशक्तिमान के इच्छा से ही बुद्धि काम करती है, वही कर्मों को नियंत्रित करता है, उसी की इच्छा से आसपास में मदद करने वाले आ जाते हैं। नीति नंबर सात। काल सभी जीवों को निपुणता प्रदान करता है, वही सभी जीवों का संहार भी करता है। वह जागता रहता है जब सब सो जाते हैं, काल को कोई जीत नहीं सकता। नीति नंबर आठ। जो जन्म से अंध है वो देख नहीं सकते, उसी तरह जो वासना के अधीन है वो भी देख नहीं सकते। अहंकारी व्यक्ति को कभी ऐसा नहीं लगता कि वो कुछ बुरा कर रहा है, और जो पैसे के पीछे पड़े हैं उनको उनके कर्मों में कोई पाप दिखाई नहीं देता। नीति नंबर नौ। जीवात्मा अपने कर्म के मार्ग से जाता है, और जो भी भले बुरे परिणाम कर्मों के आते हैं उन्हें भोगता है। अपने ही कर्मों से वो संसार में बंधता है और अपने ही कर्मों से बंधनों से छूटता है। नीति नंबर दस। राजा को उसके नागरिकों के पाप लगते हैं, राजा के यहाँ काम करने वाले पुजारी को राजा के पाप लगते हैं, पति को पत्नी के पाप लगते हैं, गुरु को उसके शिष्यों के पाप लगते हैं। नीति नंबर ग्यारह। अपने ही घर में व्यक्ति के ये शत्रु हो सकते हैं, उसका बाप यदि वो हरदम कर्ज में डूबा रहता है, उसकी माँ यदि वह दूसरे पुरुष से संग करती है, सुंदर पत्नी, वह लड़का जिसने शिक्षा प्राप्त नहीं की। नीति नंबर बारह।
एक लालची आदमी को भेंट वस्तु देकर संतुष्ट करे। एक कठोर आदमी को हाथ जोड़कर संतुष्ट करे। एक मूर्ख को सम्मान देकर संतुष्ट करे। एक विद्वान आदमी को सच बोलकर संतुष्ट करे। नीति नंबर तेरह। एक बेकार राज्य का राजा होने से यह बेहतर है कि व्यक्ति किसी राज्य का राजा ना हो। नीति नंबर चौदह। एक पापी का मित्र होने से बेहतर है कि बिना मित्र का हो। एक मूर्ख का गुरु होने से बेहतर है कि बिना शिष्य वाला हो। एक बुरी पत्नी होने से बेहतर है कि बिना पत्नी वाला हो। एक बेकार राज्य में लोग सुखी कैसे हो? एक पापी से किसी शांति की प्राप्ति कैसे हो? एक बुरी पत्नी के साथ घर में कौन सा सुख प्राप्त हो सकता है? एक नालायक शिष्य को शिक्षा देकर कैसे कीर्ति प्राप्त हो? नीति नंबर पंद्रह। शेर से एक बात सीखे, बगुले से एक, मुर्गे से चार, कौवे से पांच, कुत्ते से छह और गधे से तीन। शेर से यह बढ़िया बात सीखे कि आप जो भी करना चाहते हो, एक दिली से और जबरदस्त प्रयास से करें। बुद्धिमान व्यक्ति अपने इंद्रियों को बगुले की तरह वश में करते हुए अपने लक्ष्य को जगह, समय और योग्यता का पूरा ध्यान रखते हुए पूर्ण करे। मुर्गे से है चार बातें सीखे। एक, सही समय पर उठे। दो, निडर बने और लड़े। तीन, संपत्ति का रिश्तेदारों से उचित बंटवारा करे। चार, अपने कष्ट से अपना रोजगार प्राप्त करे। कौवे से ये पांच बातें सीखे। एक, अपनी पत्नी के साथ एकांत में प्रणय करे। दो, निडरता। तीन, उपयोगी वस्तुओं का संचय करे। चार, सभी ओर दृष्टि घुमाए। पांच, दूसरों पर आसानी से विश्वास ना करे। कुत्ते से ये बातें सीखे। एक, बहुत भूख हो पर खाने को कुछ ना मिले या कम मिले तो भी संतोष करे। दो, गहरी नींद में हो तो भी क्षण में उठ जाए। तीन, अपने स्वामी के प्रति बेहिचक ईमानदारी रखे। चार, निडरता। गधे से ये तीन बातें सीखे। एक, अपना बोझा ढोना ना छोड़े। दो, सर्दी गर्मी की चिंता ना करे। तीन, सदा संतुष्ट रहे। जो व्यक्ति इन बीस गुणों पर अमल करेगा वो जो भी करेगा सफल होगा। चाणक्य नीति अध्याय छह समाप्त।